हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं यूट्यूब चैनल तो स्वागा थे आप सब का आपके अपने चैनल साइभेर का समय दोस्तों आज देखेंगे इतिहासक दस अधिम हत्मुन प्रस्न है तो जो भाग 6 होगा दोस्तों अगर यह स्रीज आपको पसंद आ रहे हैं तो दोस्त कोस्चन की ओर चलते हैं आज का फर्स्ट कोस्चन है दोस्तों अमित्र घात के नाम से किस सासक को जाना जाता है ए डिम्बसार बी बिंदुसार C. चंद्रगुप्दूतिये D. समद्रगुप्द इसका सही answer है दोस्तो बिंदुसा Next question दोस्तो अमित घात का मतलब ही आपको याद रखना पड़ेगा क्या होगा दोस्तो अमित घात का मतलब होता है सत्रुविनासाथ क्या दोस्तो सत्रुविनासाथ क्या सत्रुविनासाथ Next question देखते हैं डाइमेकस किस राजा के दरबार में आया था A. असुक B. विधरत C. मुहमद सा D. बिंदुसा इसका सही answer है दोस्तो बिंदुसाथ Next question देखते हैं असुक किस का उत्रा धिकारी था A. चन्दगुप्त मौरे B. चनक्य C. समुद्गुप्त D. बिंदुसाथ इसका सही answer दोस्तो बिंदुसाथ होगा Next question देखते हैं राजगर्दी पर बैठने के समय असुक कहा का राजपाल था A. मगध B. नलांदा C. उजयन D. अवंती इसका सही answer है दोस्तो अवंती Next question देखते हैं किस अवलेक में असुक का नाम असुक मिलता है A. मास की अवलेक B. गुर्जरा C. प्रयाग अस्तम्भवलेक A. D. A और B यानि मास की और गुर्जरा इसका सही answer है दोस्तो मास की और गुर्जरा इसका सही एंसर है दोस्तो टीम फैंतेलार जेम्स प्रिंसेप दोस्तो इनकी अभिलेखों को पढ़ा था जबकि खोज किया था टी फैंतेलार ने नेक्स्ट त्कासाम भी अभिलेख को किस नाम से जना जाता है। इसका चैनल सैंसर था जोस्तो पालार जाता है। A. भाबुरु अस्ताम, B. मास्की अभिलेख, C. मानसेहरा, D. सरनात अस्ताम, इसका सही अंसर भाबुरु अस्ताम है, नेक्स्ट वेस्ट्टन, कलिंग यूध की विजय का वर्णन किस सिलालेख में है, A. पहला सिलालेख, B. सात्वा सिलालेख, C. चोदहवा सिलालेख, D. ते का सही अंसर व्रीदत है, I hope दोस्तों, यह सिशन आपको अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, और अपना स्कोर कॉमेंट में लिखना ना भूले, और दोस्तों के साथ सेयर करें, तब तक के लिए जैहिन,